कि कि अगए है है मिल्क्न मौनिंग कि आज हम घृति आ आपने हम अपने हम अगए हैं बहील अपने खेतों में तो को अधी सकते हैं थे चारों तरफ अठी यह ईक स्वेस्व ज़ें काम कर रहे है और खेतों में जो दाल होते हैं अरहर की वो लगी है तो सब लोग काम भी कर रहें खेतों में तो आपको नजारा दिखाते हैं तो देखें यहां टीजल चल रहा है पानी से खेतों से पानी पट रही है पानी जा रही है और कुछ लोग क्षेतों में काम भी कर रहे हैं तो उसका भी आपको नजारा दिखाते हैं चलिए देखते रही है देख पा रहे हैं किपनी हर्याली है यहां पर सुद्ध हवा मिलती है और सामने हमारा उधर जो है उस तरफ सामने नदी है और नदी में से बहुत सारे भी ट्रक लगे हुए है बालू लगी से बालू उट रही है सामने हमारा है परण चपा यह स्कूल है सामने लगी हुए है और यह को भी लगे हैं खेथ में अभी यहु का पटवन हो रहा है और पुछ लोग हैं अभी वहां पर मकई लगी हुए तो मकई में यूरिया डाला जा रहा जो की थोड़ा से जल्दी बढ़ा हो तो देख सकते है आभी नंदन बेजू तो चलते हैं उसके पास देखते हैं बात करते हैं उससे क्या हो रहा है तो अब आ गए हैं आ देख सकते हैं यहां अभी नंदन यहां पर अभी मकई में वह युरिया डाल रहे हैं कि और यह मोनों छोटू यहांद मोजूद है देख रहे हैं हाथ तो चलते हैं करका तरफ अब पूछा थे यह प्विन नंदन गुमार से क्या हो रहाунд तो यह देख सकते हैं यह यूरिया डल गई है यहांपर वाइट वाइट सा यहांपर तो अभी चोटेशोटे पोदे हुए है और ऐटेशोटे पोदे हुए है अबी इंट्रीवी लेते है अभी नंदनकुमार का यह क्या कर रहे हैं पर अवाबता है मतनुकोर मैं मसाला डाल रहे हैं मुष्ट पट्वन के लिए सबस्सक्राइब मुझ εκ prendre फश्ट पानी से पहले यूरिया हम लोग डाल रहे हैं इसमें यूरिया का लेकिन बहुत दिक्कत है अभी अब दुकंदार लोग देख सकते हैं अच्छा ये इसके बाद फिर साथ होने के Бाद इसमें के बाद फिर फिर होने के बाद इसमें प्रसों लगे हुए हुए को दूर दूर तक अगर आपको नजर देखिएगा तो शीरिभ आपको खेती का याली नजर आएगा भी लगे हुए है सरसों लगे हुए है और आपको दिखाये दो अधर पटवन भी हो रही है तो यह हमारे गाओं का नजारा है सुद्ध हवा यहां पर जो सहर में लोग रहते हैं यहां आ जाने वाद हमें लगता है कि दस दिन भी रुख जाए तो उसके दो साल बढ़ जाए क्योंकि इतनी अच्छी हवा इतनी सुद्ध हवा और यह इतना अच्छा वातावरन है यहां पर सा और दूब यह त्छी खिली होई है कम हाटा वा रही है धूप में ठंडर दीर दीरे कहतम हो रही है तो झाले किसी कते हैं तो जो भी गाओं में लोग रहते हैं उनकी लिए तो व्ल Спारेंगा equity पानि सब कुछ मिलता है सावरले गगाने पर दूषण में थोड़ा रहना है और यहां तो यहां यह क्लाना भी चाहिए और हैं यह हमारे गाओं का भयार रस्ता है तो यहां तो यह रास्ता है तो यह हमारे गाउं करना जा रहा है कि देख सकते हैं कि देख सकते हैं तो यह हमारी खड़ी आए तो थोड़ा सा हावा ले ले इदर का गूम ले थोड़ा गर्माहट के दोपी गर्माहट के साथ में और खेतों का यह वाता वरन तो देख सकते हैं दूर तक दूर तक यह पूरी दम खेत हैं हमारा लगा हुआ है तो बहुत अच्छा लगा है दोस्तों अच्छा लगा कूंकि कभी-कभी आ जाते हैं छूटियों में तो खेतों का मज़ा ले लेते हैं ठीक है दोस्तों आगे फिर इस तरह कुछ वीडियो औ तो थेंक्यूट फिर आगे कुछ और दिखाते हैं आपको उच और जब तक गाउं में हैं ठीक है दोस्ते थेंक्यू झाल झाल